हलो देर, धन्ता लाइबरेर की यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आगया हूँ जिसमें मैं आपको विंडो स्टेंड कर स्टोरेज सेंज फीचर के बारे में बताने वाला हूँ सबसे पहले आपको विंडो आइकन पर क्लिक करना है और आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है सेटिंग्स के अंदर आपको पहला ओप्शन मिल जाता है सिस्टम आपको इसके अंदर एक ओप्शन मिलता है स्टोरेज आपको storage के अंदर जाना है और आपको सबसे उपर एक option देखने को मिल जाता है configure storage sense और run it now आपको सबसे पहले इसे on कर देना है on करने के बाद आपको configure करना है configure करने में यहाँ पे आपको कुछ settings मिल जाती है जिसके तुरू आप अपनी hard disk पे temporary files को automatically delete कर सकेगे जी हाँ यह storage sense कितना amazing है कि अब आपको अपनी temporary files को manually delete करने की जरूरत नहीं है यह आपका काम automatic कर देता है तो आपको यहाँ पे कुछ settings मिल जाती है आप इसे अपने according चूज कर सकते है उसके बाद आपको delete temporary files के लिए settings मिल जाती है यहाँ पे आपको download folder को delete करने की setting मिल जाती है और आपको clean now का option भी मिल जाता है उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मुझे यहाँ पे local disk C का पूरा data दिखाई दे रहा है कि apps and features ने कितना space equipped कर रखा है documents ने कितना कर रखा है temporary files ने कितना और other चीजों ने कितना कर रखा है आप यहाँ पे more categories भी देख सकते हैं और fewer भी कर सकते हैं It's all up to you तो यहाँ पे आप temporary files पे click करके इन्हें simply delete कर सकते हैं आप यहाँ देखिए मेरे पास remove file का option है मैं इन्हें remove कर देता हूँ आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि remove करते time आप download पे click ना कर दे अगर आप इस पे click कर देते हैं तो आपका सारा downloaded data delete हो जाएगा तो आपको इस चीज का make sure करना है कि आपको क्या delete करना है और क्या नहीं उसके बाद आपको नीचे कुछ और settings मिल जाती है view storage uses on other drives आप अपनी बाकी hard disk का भी बाकी partitions का भी storage देख सकते हैं आप ये भी select कर सकते हैं कि नया content कहां पे save हो आप अपनी drive को optimize कर सकते हैं उसका storage manage कर सकते हैं और आपको यहाँ पे उसके साथ में backup options भी available हो जाते हैं तो I hope आपके लिए ये video informative रहा होगा ऐसे और informative tips and tricks के लिए हमारे youtube channel को subscribe करें and don't forget to press the notification bell icon thanks for watching